दोस्तों, सर्दियों में सफ़ेद बालों की प्रॉब्लम तो रहती ही रहती है। मेरे कुछ दोस्त ये भी कहते हैं कि कैप लेने से जो पसीना आता है उससे उनके बालों में बहुत बदबू आ जाती है। दोस्तों, आज के जो वीडियो है वो बालों को काला तो बनाएगी आज की रेमेडी, साथ साथ में बालों को खूबसूरत भी बनाने में आपकी बहुत हेल्प करने वाली है। इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बड़ा चम्मच तुलसी पाउडर का इस्तेमाल करेंगे जो बालों को नेचुरल तरीके से काला करती है। अब हम इसके अंदर दोस्तों जो चीज़ डालने वाले हैं वो है दोस्तों नीम पाउडर। नीम पाउडर भी बालों को जड़ों से काला करने में बहुत हेल्प करता है, फंगल इन्फेक्शन को ख़त्म करता है। अब एक बड़ा चम्मच हम इसमें डालने वाले हैं शिकाकाई का। तो तीनों चीज़ों को आपने मिक्स करना है, हल्का सा रोस्ट करना है, थोड़ा सा काला कर लीजिए आपने, हल्का सा भूनना है आपने इसको। भूनने के बाद आपने इसे लोहे के बर्तन में शिफ्ट करना है और अब आपने इसके अंदर गर्म पानी मिलाना है। गर्म पानी मिलाकर इस पेस्ट को अच्छी तरह से बनाएं और 20 से 25 मिनट तक ऐसे ही रखिए। उसके बाद आप इसे अपने बालों में अप्लाई करें अच्छी तरह से। जहाँ पे भी आपके ग्रे हेयर हैं वहाँ पे इसे अप्लाई करें और जहाँ पर आपको लगता है कि सबसे ज़्यादा आपके बालों में पसीना आता है वहाँ पर इसे अप्लाई कीजिए। अगर कहीं पे आपको फंगल इन्फेक्शन का इशू है तो वहाँ पे भी इसे अप्लाई करें। आपने इसे 20 से 25 मिनट तक बालों में लगे रहने देना है। उसके बाद बालों को वॉश करें। देखिएगा गाइस, वॉश करने के बाद आपके बालों में कितनी अच्छी खुशबू आती है। पसीने की बदबू जो है वो हमेशा के लिए रफा दफा हो जाएगी और बालों में बहुत गहरा रंग आएगा, एक काली चमक आपके बालों में नज़र आएगी। बाल बहुत खूबसूरत, घने और मुलायम लगेंगे। अगर आप इसके साथ साथ मेरे ऑयल को इस्तेमाल करते हैं तो क्या कहने, नहले पे दहला हो जाएगा। ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। जो ऑयलिंग है मेरे चैनल पे mjeet kaur पे आप देखिएगा, मैंने बहुत सारे ऑयल आप लोगों के साथ शेयर किए हैं। किसी भी एक ऑयल को पकड़ लीजिएगा, रात को मसाज करें, सुबह आप इस मेहंदी का इस्तेमाल कीजिए, जैसे मैंने बनाई है वैसे इस्तेमाल में कीजिएगा। देखिएगा आपके बालों में जितने भी छोटे बड़े इशू हैं, सफ़ेद बाल हैं, फंगल इन्फेक्शन है, बाल बहुत झड़ते हैं, टूटते हैं, रफ हैं या फिर बालों में डैंड्रफ है, सब खत्म होगा। ट्राई करके ज़रूर देखना, टीनेजर भी इसका यूज़ कर सकते हैं। अगर मेहंदी पसंद आई है, DIY पसंद आया है तो लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए और हफ्ते में 2 से 3 बार इसका यूज़ कीजिएगा।